So what is up guys, welcome to the channel. मेरा नाम है Shivam और welcome to financial funda. इस आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि मिलियनेयर्स हम मिडिल क्लास वाले लोगों से अलग कैसे होते हैं, क्या ऐसी तीन चीज़ें हैं जो वो करते हैं जो अलग होती हैं हम सबसे। नाउ मैंने इसके पहले एक वीडियो बनाया है मनी रिलेटेड लाइज, जो झूठ एक तरह से ऐसे हैं जो हमें बचपन से बोले जाते हैं, उसके बारे में वो आप वीडियो चैनल पे चेकआउट कर सकते हो। उसी का एक एक्सटेंशन आज के वीडियो को आप समझ सकते हो। सो, बात करेंगे, डायरेक्ट मुद्दे पे आते हैं नंबर वन। और मुद्दे पे आने के लिए गाइस लाइक बटन आप जरूर दबा दें अगर आपने अभी तक नहीं दबाया है, एंड चैनल पे सब्सक्राइब भी कर लें अगर आप और ऐसे वीडियोस देखना चाहते हैं। चलिए बात करते हैं नंबर वन की, वो है मिलियनेयर्स, यानी कि ऐसे लोग जिनका नेटवर्थ मोटा मोटा पकड़े तो साढ़े सात करोड़ रुपए से ज़्यादा है। First thing that they do is consumer culture slash savings वाली साइड पे वो क्या कर सकते हैं, वो चीज़ों पे एक्स्ट्रा ध्यान देते हैं। सो फर्स्ट मैं सेविंग्स की बात करूंगा। सेविंग्स में वो लोग क्या करते हैं, मैंने इसको दोनों को ना एक ही पॉइंट में क्लब कर दिया है एंड आप समझ जाओगे क्यों किया है। सो, सेविंग्स की बात करूंगा, अगर हम उनका बिहेवियर देखें तो सेविंग्स में consistently they save money much much more than they earn. So वो लोग क्या करते हैं, वो जितना पैसा बनाते हैं कोशिश करते हैं मैक्सिमम से मैक्सिमम पैसा वो सेव कर सके, और अगर कोई पैसा खर्चा हो भी रहा है तो वो या तो एज अ बिजनेस एक्सपेंस किया जाए, यानी कि उसके अगेंस्ट वो टैक्स बचा ले, या वो जो पैसा खर्चा कर रहे हैं और कुछ खरीद रहे हैं, वो जो भी चीज़ खरीद रहे हैं वो चीज़ उनको और कैश फ्लो जनरेट करे और पैसा बना कर दे। ना इसका एग्जाम्पल अगर मैं आपको देना चाहूँ तो दो तीन चीज़ें आपको बता सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, मैं जब मेरी मार्केटिंग एजेंसी चला रहा था तो कुछ हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल से मैं मिला था, एक दो मेरे क्लाइंट्स होते थे, तो they never had the latest laptop for example, latest सब चीज़ें, लेटेस्ट ये लेटेस्ट वो, ऐसा नहीं था उनके पास। वो बहुत अच्छे से रहते थे, जो उनके पास सामान था वो पुराना था बट वो टॉप क्वालिटी था। तो उनके पास तीन साल पुराना टॉप क्वालिटी मैकबुक है, right. So they will buy the best but they will not buy it often. And consumer culture में आप नोटिस करेंगे मैक्सिमम लोग क्या है, हर साल नया मैकबुक, हर साल नया ये। उससे क्या हम कंसिस्टेंटली फंस जाते हैं उस रोल में जहाँ पे हमें पैसा कमाते रहना पड़ेगा, कमाते रहना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हमारे खर्चे हम बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, right. And we are not able to invest, we are not able to save. तो वो कंसिस्टेंटली वो लोग बिल्कुल अलग चलते हैं। वो कंसिस्टेंटली कंजम्पशन वाले एरिया में नहीं रहते, वो लोग कंसिस्टेंटली क्रिएशन वाले एरिया में रहते हैं। वैल्यू कैसे क्रिएट करूं, इसको एसेट में कैसे बदलूं। तो बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल अगर मैं आपको देना चाहूँ तो मान लो ये माइक्रोफोन है, ये नया मॉडल आया है मार्केट में, मैं चाहता हूँ लेना, मेरा बहुत मन है। मान लो इसको आप कुछ भी समझ लो, फ़ोन समझ लो, कुछ समझ लो, राइट। तो मैं सोचूंगा यार मैं इसको लूंगा, let's say मैं इसको ईएमआई पे लेता हूँ, महंगा है, मान लो मैंने ईएमआई पे लिया, अब मैं मेरे ऊपर एक खर्चा डाल रहा हूँ। नाउ अगर मैं एक मिलियनेयर नहीं हूँ, ऑन एन एवरेज बोल रहा हूँ, तो मैं क्या करूँ, मैं खरीद लूँगा चुपचाप, ज़्यादा कुछ सोचूंगा नहीं, मेरे को माइक चाहिए मतलब माइक चाहिए, बात खत्म। पर अगर मैं मिलियनेयर हूँ, मैं सोचूंगा ओके ये माइक मैं कैसे अफोर्ड करूँ so that when I buy this mic I make more money. कैसे? तो मैं सोचूंगा नंबर वन, क्या मैं इसको बिजनेस एक्सपेंस में डाल सकता हूँ? यस ऑफ कोर्स, मेरा यूट्यूब का बिजनेस है, राइट? टेक्निकली मेरा इनकम जो है वो यूट्यूब से आता है, तो क्या मैं इसको बिजनेस एक्सपेंस में डाल सकता हूँ बिकॉज ये मुझे मेरे वीडियोस बनाने में हेल्प करता है? टेक्निकली यस। सो वो इस तरह के लिंक्स ढूंढेंगे। पहली बात, इसका फायदा क्या हुआ? First, it is a business expense, तो मेरा पर्सनल एक्सपेंस नहीं है, that's one. Number two, tax. Business में एक्सपेंसेस पहले, नेट प्रॉफिट पे टैक्स, तो मेरा वहां पे टैक्स बच गया। यही अगर हम मैं डायरेक्टली मेरी सैलरी में से इसको ले लूं तो मेरा टैक्स भी मुझे देना पड़ेगा। This becomes not a business expense, तो मेरे पर्सनल उसमें से जाता है। Of course it will still make me money, right? तो मैं वो चीज़ें यहाँ पे नोटिस करो आप, तो कंसिस्टेंटली वो लोग सेविंग्स दस रुपये कहाँ गए, पाँच सौ कहाँ गए, क्या कहाँ गया, they know it. Accounting अपनी उनकी एकदम पावर पे रहती है, सेविंग्स की तरफ ज़्यादा फोकस्ड रहते हैं। And I think this is a very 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 important thing. And आप लोग नोटिस करना ये, जब भी आप किसी ऐसे बंदे से मिलोगे जिनकी नेटवर्थ थोड़ी अच्छी है, next time notice it and you will understand what I am saying, right? And तो ये टैक्सेस वाला पार्ट भी इसी में इंक्लूडेड है। They try and save a lot in taxes because they understand कि दुनिया का हमारा जब पूरी लाइफ में, राइट, एक तो जो बोलते हैं कि death is certain and taxes are certain, right? मौत भी आनी है और टैक्सेस भी आने ही हैं, राइट? तो they try and max minimize that. So for example, अगर आप अभी लेटेस्ट चार्ट्स वगैरह देखो तो इंडिया, यूएस, ये सब कंट्रीज में से लोग उठ उठ के UAE, Australia, Canada, Portugal, tax haven countries, Panama, Cayman Islands, यहाँ सब जगहों पे जा रहे हैं। क्यों? Because they those countries have a lot of tax benefits. So for example, अगर आप मान लो एक हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल हो इंडिया में, टिपिकली आप 30 से 42% तक का टैक्स दे रहे हो। बट अगर आप उठ के दुबई चले गए तो आपका टैक्स एसेंशियली जीरो होता था, नहीं तो federal tax 9%। Save a lot. अगर आपका 100 करोड़ का इनकम है, that means you just saved a few crore, not just like a दस पाँच करोड़ नहीं, आपने बीस पच्चीस करोड़ बचा लिए हैं वहाँ पे। तो काफ़ी ज़्यादा फ़र्क यहाँ पे पड़ जाता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कंसिस्टेंटली मैंने नोटिस किया है। Number two is skills plus consistent hard work. Billionaires और मिलियनेयर्स जो मैंने नोटिस किया है, उन लोगों ने छुट्टी नहीं ली है बहुत टाइम से। एंड मैं ये नहीं बोल रहा कि लाइफ एंजॉय मत करो, छुट्टी मत लो, लो, But these guys consistently work very hard and वो लोग कंसिस्टेंटली हार्ड वर्क करते हैं। नॉट जस्ट एक हफ्ता किया, एक स्प्रिंट लगा लिया जब मोटिवेशन आई थी, जैसा बहुत सारे लोग करते हैं, और फिर उसके बाद एक हफ्ता फुस पड़े रहे। ऐसा नहीं है। They consistently work hard for years at end, सात साल, दस साल, पंद्रह साल, and you will be amazed, क्योंकि इसमें सीन क्या होता है पता है, हम ओवर एस्टिमेट करते हैं कि हम एक साल में कितना अचीव कर सकते हैं और हम अंडर अंडर एस्टिमेट करते हैं कि हम पाँच साल में कितना अचीव कर सकते हैं। सो कंसिस्टेंटली ये जो मिलियनेयर्स हैं, you will see कि ये लोग पाँच साल, दस साल के टाइमलाइन पे चलते हैं। आप किसी से भी बात करो, मेरा वो एक क्लाइंट होता था जिसकी मैं बात कर रहा था, always in a five to ten year time period. वो कभी बात नहीं करता था एक साल में हम ये कर देंगे या पाँच महीने में हम ये कर देंगे। उसका हमेशा ऐसा होता था कि मैं अभी ये कर रहा हूँ तो चार पाँच साल तक हम यहाँ पहुँच जाएंगे और फिर दस साल डाउन द लाइन मेरा ये इमेज है या रादर मेरा ये विजन है, सॉरी। एंड कंसिस्टेंटली ये वर्डिंग्स मुझे सुनने में आ रही हैं, चाहे आप यूट्यूब वीडियोस देख लो, चाहे इंटरव्यूज़ में बात कर लो, चाहे उनके इंटरव्यूज़ देख लो, चाहे आप किसी से बात कर लो, आपको कंसिस्टेंटली पाँच साल में ये कर लेंगे, दस साल में हो सकता है, यही आपको सुनने में आएगा। They always talk in longer period of times. And why? Because उनको पता है कि आज जो है, आज हम ऊपर नीचे हो सकते हैं emotionally, financially, everything, but if they are trying to build value तो पाँच साल में immense amount of value generate की जा सकती है वर्ल्ड के लिए। एंड जितनी ज़्यादा वैल्यू हम दुनिया के लिए जनरेट करें उतना ज़्यादा पैसा हम यहाँ पे कमा सकते हैं। दिस इज अनदर थिंग जो ग्रांट कार्डोन बहुत रेगुलरली बोलता था कि अगर आप अगर आप एक मिलियन डॉलर्स बनाना चाहते हो तो figure out a way to help one million people and आप एक मिलियन डॉलर्स यहाँ पे बना सकते हो। सो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट है and I have seen across the board कि ये कंसिस्टेंटली इस चीज़ को करते हैं। नंबर तीन, नंबर तीन ऐसा है जो है स्किल्स स्लैश रीडिंग। आप नोटिस करो टेक्निकली छह चीज़ें हैं बट मैंने उसको तीन में कर दिया है बिकॉज मैंने क्लब कर दिया है थोड़ा सा। सो स्किल्स एंड रीडिंग की अगर हम बात करें तो they consistently upskill themselves. Now एक मिलियनेयर, एक बिलियनेयर भले ही सब चीज़ें खुद नहीं करता। सो फॉर एग्जाम्पल अगर कोई एक बंदा कोडिंग की कंपनी खोल रहा है या रादर मान लो कोई ऐप बना रहा है, राइट, वो खुद वो ऐप को नहीं बनाएगा, वो करेगा मैं एक सीटीओ ले आता हूँ, राइट, और उनसे जो एक्सपर्ट है उस फील्ड का उसी को काम करने दो, बट मैं कोडिंग सीख लेता हूँ, फिर भी मैं देख लेता हूँ कैसे चीज़ें काम करती हैं। तो they upskill themselves consistently enough to understand कि क्या चल रहा है और विजन कहाँ तक जा सकती है और करंट टेक्नोलॉजी कहाँ तक जा सकती है और उसको पुश कैसे करना है। सो लॉट ऑफ पीपल, आप नोटिस करो, आप इवन कुछ लोग हैं जिन्होंने अपने इंटरव्यूज में मेंशन किया है कि मैंने यार एआई और मशीन लर्निंग का इतना पढ़ लिया है कि मेरे को समझ में आ जाएगा जब कोई लोग बात कर रहे हैं साथ में कि क्या बात हो रही है, आज की टेक्नोलॉजी कहाँ तक जा सकती है, 2025 तक हम कहाँ तक जा सकते हैं with the current tech, and उसको पुश कैसे करना है, 2030 तक हम कहाँ तक जा सकते हैं। इतना मुझे पता है, मैंने तीन चार कोर्स लगा लिए हैं एआई और मशीन लर्निंग पे। और ये ऐसा बंदा बोल रहा था जो हंड्रेड्स ऑफ करोड़ की नेटवर्थ रखता है।
राइट। और उसको कोई ज़रूरत नहीं है एआई मशीन लर्निंग की, कोई ज़रूरत नहीं है, और वो कोई खुद एआई मशीन लर्निंग में काम नहीं करने वाले, right. But he said that why, because he understands कि टेक समझना, फ्यूचर वाली टेक्नोलॉजीज समझना इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अगर कुछ भी तरह का वैल्यू बिल्ड करना है, राइट। दुनिया किस तरफ जा रही है वो समझ में आना is more important than just doing वो चीज़ें। अगर आप वो चीज़ नहीं भी कर रहे हो और आपको समझ में आना इंपॉर्टेंट है, तो वो कॉन्स्टेंटली जो है अपनी अपनी एजुकेशन को, अपनी स्किल्स को जो है वो अपग्रेड करते रहते करते रहते ताकि उनको चीज़ें समझ में आने लगे। इसको डॉट वाला स्ट्रक्चर आप समझ सकते हो। तो आप मान लो ये आपने कुछ सीख लिया, एक डॉट हो गया, ये सीख लिया, दो डॉट हो गया, तीन डॉट, चार डॉट, अलग अलग चीज़ें सीख ली। अब आप जब उनको अलग अलग तरीके से कनेक्ट कर पाओगे, हर बंदा उन डॉट्स को अपने अपने यूनिक तरीके से कनेक्ट कर सकता है। और जब हमने वो कनेक्ट कर लिया तो हम एक अलग वैल्यू बना सकते हैं, एक अलग वैल्यू प्रोपोजिशन बना सकते हैं जो कि बहुत ही यूनिक होगा, बिकॉज वो मेरे कलेक्ट किए हुए डॉट्स के ऊपर बेस्ड है, मेरे एक्सपीरियंसेस और मेरी गेन की गई नॉलेज के ऊपर बेस्ड है। मैं उन डॉट्स को कनेक्ट करके कैसे कुछ चीज़ें यहाँ पे कर रहा हूँ। That's interesting, right. So for example, अगर मैं मेरा एग्जाम्पल देना तो मैं कैसे करने की कोशिश कर रहा हूँ, not a millionaire, not a high net worth individual, but मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ जब डॉट कनेक्ट की बात करें, राइट। सो मेरा मास्टर्स जो है वो इंटरनेशनल बिजनेस और मार्केटिंग में है। फॉर्चुनेटली मैं डेनमार्क में रहा हूँ, मैं जर्मनी में रहा हूँ, मैं यूएस में रहा हूँ, इंडिया में तो रहा ही हूँ, एंड मुझे मल्टीपल लैंग्वेजेस समझती हैं तो मुझे मल्टीपल कल्चर समझते हैं, तो पंजाबी, मराठी, हिंदी, इंग्लिश, राइट, थोड़ा सा जर्मन, वो सब मुझे वहाँ पे फ़ायदा हो जाता है। दैट मेरा इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग का बैकग्राउंड है साथ में, राइट, और मेरा मार्केटिंग कंसल्टिंग का बैकग्राउंड है, प्लस मेरा ब्लॉकचेन स्पेस में एक्चुअल बैकग्राउंड है, not not crypto trading but actual tech based background in blockchain space, right. And ये सब के पैरेलल में मैं सात आठ साल से इन्वेस्टिंग कर रहा हूँ, मार्केट्स में हूँ, सीख रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें ट्राई कर रहा हूँ। तो ये मेरे कुछ डॉट्स हो गए मोटे मोटे, ठीक है, इसमें स्पोर्ट्स और बहुत सारी चीज़ें इंक्लूडेड नहीं, बट मोटे मोटे डॉट्स हो गए। अब मैं इनको कनेक्ट करके यहाँ पे financial funda पे आपके लिए कंटेंट बना सकता हूँ। तो I can talk from a marketing background, I can talk from a personal finance background. मैं मेरा कोर्स कर रहा हूँ, and course on what, course on wealth management, personal wealth management जो है, जो कि एनएसई एकेडमी के थ्रू आता है, right. I can talk, I can see क्या इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इन्वेस्टमेंट व्हीकल्स हैं, तो वो सारी चीज़ों को मैं पैक करके आपके लिए यहाँ पे एक अलग तरह का वैल्यू जनरेट कर सकता हूँ जो मेरे एक्सपीरियंस के ऊपर बेस्ड है। That is what they try and do. This is one connection of dots. इसमें रीडिंग का इंपॉर्टेंस कहाँ है, तो आप आज भी वॉरेन बफे, चार्ली मंगर और मोनीश पबराई, ये तीन नाम मैं बार बार इस चैनल पे लेता हूँ बिकॉज ये एकदम मतलब टॉप लेवल के इन्वेस्टर्स हैं जिनको पूरी दुनिया एक भगवान लेवल पे रखती है, राइट। ये लोग आज भी कंसिस्टेंटली पढ़ाई करते हैं, ये लोग आज भी डेली का पढ़ाई करते हैं, घंटों घंटों पढ़ाई करते हैं।
एंड पढ़ाई से हम लोगों को बहुत दिमाग में प्रेशर आता है, हम लोग आ रहे यार फिर पढ़ाई करनी पड़ेगी, बट नहीं, ये वो नहीं है। ये है जो चीज़ें आप सीखना चाहते हो, जो चीज़ें मैटर करती हैं उनका पढ़ाई। एंड मिलियनेयर्स एंड बिलियनेयर्स आपको नोटिस करना कंसिस्टेंटली उनके दिन में कम से कम एक से दो घंटा वो लोग रीडिंग को देते ही देते हैं, ऑलमोस्ट इररिस्पेक्टिव ऑफ किस बंदे की बात करें। हाँ, कुछ लोग हैं जिनको बुक्स पसंद नहीं होंगी तो वो ऑडियो बुक्स या इस तरह की कोई ना कोई चीज़ें फॉलो करेंगे, but one hundred percent one hour to two hours every single high net worth individual gives to some kind of learning slash reading in their lives daily. ये तीन चीज़ें हैं, आप नोटिस कर ही रहे हो। तीन चीज़ें अगर हम अच्छे से कर लें तो हमारी लाइफ कहाँ से कहाँ चली जाएगी। मैं ये नहीं कह रहा कि ये तीन चीज़ें हम कर लेंगे तो हम कल सुबह मिलियनेयर्स बन जाएंगे, राइट, क्योंकि उसमें लक फैक्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बट इमेजिन आप ये तीन चीज़ें कर रहे हो और आप ये कंसिस्टेंटली एक साल डेढ़ साल कर रहे हो, तो सोचो हमारी लाइफ जो है कितना चेंज हो सकती है अगर आपने एक साल डेढ़ साल ये चीज़ की। तो ये चैलेंज आप ले सकते हो, मुझे नीचे बता सकते हो कमेंट्स में कि आप ये एक साल वाला चैलेंज लेना चाहते हो। अभी जुलाई की शुरुआत हुई है तो जुलाई 2023 तक आप ये तीन चीज़ें कंसिस्टेंटली करना चाहते हो। फिजूल खर्चा minimal, right, try to add value, right, skills important है, ये दो भी कर लो मेन मेन, बाकी तो चलो छोड़ो। तो ये चीज़ आप ज़रूर सोचें एंड मुझे नीचे कमेंट्स में बताएं आपका क्या ख्याल है। एंड ऑफ कोर्स गाइस, ऐसा मुझे लगता है कि आपने लाइक बटन ऑलरेडी दबा दिया है, अगर नहीं दबाया है तो ज़रूर दबाएं। एंड मिलेंगे गाइज अगले वीडियो में। चैनल पे सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आपको ये सारे वीडियोस जो है financial funda पे डेली वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो। And of course till then guys, take care.